हेई गाइस वेलकम टू मैं चैनल क्या आप भी यहीं सोचते हैं कि रोज सुबर नास्ते में क्या बनाए तो सुबर के नास्ते के लिए दल्या एक अच्छा विकल्प है जो सेहत के लिए काफी फाइदे मन दे दल्या में कैलसियम, मैगनेशियम, फोसफोरस, ठाइमीन, फॉलेट, पोटेशियम, कार्बोहाइडरेट, जीन, मिनरल्स, विटामीन, आईरन, प्रोटीन, फाइबर जैसे पोसक दत्व होते दल्या मीठा और नमकिन दोनों तरीके से बनाया जा सकता है नमकिन दल्या टेश्टी बनाने के लिए उसमें आप मंचाहे सबजियों को सामील कर सकते हैं दल्या आपको एनरजी तो देता ही है, साथ ही लंबे समय तक पेट भरे रहने का एहसास भी कराता है इसके सेवन से आप दिन भर एनरजेटिक महसूस करते हैं और यह वजन घटाने में मदद कहा है इसमें क्यालरी की मात्रा बहुत कम पाई जाती है और यह फाइबर का एक अच्छा सोर्स है दिन के सेवन से आप पाचन को बहतर बना सकते हैं, सुबर नास्ते में यह साम को हलके मिलके रूप में इसका सेवन कर सकते हैं फ्रेंश डायबेटिस के रोगयों के लिए दिन कार्ब्स होते हैं, ऐसे में दिन दूद खाने के बाद आपको पूरे दिन एनरजी मिलती है पाचन क्रिया सही नहीं रहती है, तो उनके लिए दल्या सर्वच्च अहार है, जीन लोगों को पेट में गैस की समस्या रेती है, उनको भी दल्या की खिचुड़ी खानी चाहिए दल्या पेट में गैस, पेट में दर्थ और एठन की समस्या को दूर करता है, वेजिटेबल दल्या बदाने के लिए दल्या को गी में भूनने के बाद आप इसमें प्याच, टमाटर, पालक और अनिया सबजीया मिलाए, इस नमकिन दल्या से आपको हैल्दी फेट मिलेगा और पोसक तत्वों की कमी भी दूर होगी